प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 5.5 से संबंधित रेखा युग्म के बारे में। आइए जानकारी करते हैं रेखाओं के बारे में। सबसे पहले प्रतिच्छेदी रेखाएं। देखिए, प्रतिच्छेदी रेखाएं, जब दो रेखाएं एक दूसरे से मिलती है तो हम कहते हैं कि ये रेखाएं प्रतिच्छेद करती है। जैसे आप देखिए, ये रेखाएं है ना, इस प्रकार ये जिस बिंदु पर मिलती है, जिस बिंदु पर एक दूसरे को काटती है, ये बिंदु है वो प्रतिच्छेदन बिंदु कहलाता है। सामान्यतः इसका आकार है वो अंग्रेजी के एक्स अक्षर जैसा होता है, ठीक है। इसके बाद में तिर्यक छेदी रेखा, दो या अधिक रेखाओं को विभिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा तिर्यक छेदी रेखा कहलाती है। देखिए आप इस प्रकार तिर्यक छेदी रेखा, ये चाहे दो रेखाएं हो चाहे तीन रेखाएं, चाहे समांतर हो या समांतर नहीं हो, इन रेखाओं को काटने वाली जो रेखा है, तिरछा काटने वाली जो रेखा है वो है तिर्यक रेखा। देखिए यहाँ ये जेड, ये तिर्यक रेखा है जो कि दो असमांतर रेखाओं को काट रही है दो बिंदुओं पर, ठीक है, एक बिंदु ये, दूसरा ये, और यहाँ पर ये पी है, ये तिर्यक छेदी रेखा है जो तीन समांतर रेखाएं है ना, तीन हो सकती है, दो हो सकती है। यहाँ पर इस डायग्राम में जो पी है तिर्यक छेदी रेखा, तीन समांतर रेखाएं एल एम एन, इनको इन बिंदुओं पर काट रही है, ठीक है। अगला, जब एक तिर्यक छेदी रेखा दो समांतर रेखाओं को काटती है तो हमें विभिन्न प्रकार के कोण व उनमें संबंध प्राप्त होता है। देखिए इस प्रकार, जैसे ये तिर्यक छेदी रेखा है एन, दो समांतर रेखाएं एल व एम, इनको जब काटती है तो हमें ये आठ कोण प्राप्त होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, ये आठ कोण हैं। अब इन कोणों में क्या संबंध है ये देखते हैं अगली स्लाइड पर। यदि दो समांतर रेखाएं किसी तिर्यक छेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो अंतः एकांतर कोण का प्रत्येक युग्म बराबर होता है। युग्म यानी पेयर, जोड़ा, यानी दो कोण ये बराबर होते हैं। एकांतर कोण जेड के आकार के होते हैं। बच्चों ध्यान रखना, एकांतर कोण हमेशा जेड के आकार, चाहे सीधा जेड हो या उल्टा जेड, ठीक है। तो जेड के कोणों में आप इस प्रकार पहचाने आप, जैसे ये जेड है तो इसके कोण कोण तीन और कोण पांच, तो ये बराबर होंगे। तो कौन कौन से कोण तीन बराबर कोण पांच। इसके साथ ही हमने बात करी है कि एकांतर कोण जेड के आकार के होते हैं, तो जेड अगर अपन उल्टा बनाए हैं तो इसके भी ये जो कोण हैं ये भी एकांतर कोण होंगे और बराबर होंगे। तो इसमें देखिए आप, जैसे ये है उल्टा जेड, तो इसके कोण है ये है, तो कौन कौन से हो गए? कोण चार और कोण छह। समझ रहे हैं कि यदि दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटे तो जेड के आकार के जो कोण है, एकांतर कोण है, एकांतर कोणों के जो युग्म प्राप्त होते हैं हमें, है ना। देखिए अंत एकांतर कोण यानी इन समांतर रेखाओं के अंदर, समांतर रेखाओं के अंदर जो जेड के शेप के, जेड के आकार के जो कोण हैं वो बराबर होते हैं। और जब भी दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटेगी तो हमें अंत एकांतर कोणों के दो युग्म प्राप्त होंगे। जैसे देखिए एक तो ये कोण तीन और पांच ये बराबर होंगे और चार और छह ये, ठीक है, प्रत्येक युग्म बराबर होता है। हमें दो युग्म प्राप्त होते हैं अंत एकांतर कोणों के और दोनों बराबर होते हैं। अगला संबंध, यदि दो समांतर रेखाएं किसी तिर्यक छेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। और एक बात और, संगत कोणों की जो आकार है वो एफ के आकार का होता है। एकांतर कोणों का आकार है वो जेड के आकार का होता है और संगत कोणों का जो आकार है वो एफ के आकार का होता है। देखते हैं, देखिए ये, ये एफ है कि नहीं, तो इसमें आप देखिए एफ के कोणों में, जैसे ये एफ है, ये जो कोणों में बनने वाले कोण है वो बराबर होंगे। तो इसे आप देख कर तुलना करिए कौन कौन से कोण, चार और कोण आठ, तो अपन क्या लिखेंगे, कोण चार और कोण आठ। ठीक है, इसके साथ एक चीज का और ध्यान रखना है बच्चों कि एफ चाहे उल्टा हो या सीधा, है ना, तो एफ के कोणों को ध्यान देना। अगर एफ इस प्रकार भी प्राप्त होता है हमें तो ये कोण भी बराबर होते हैं, है ना, और अगर इस प्रकार भी हो तो ये कोण है, और अगर इस प्रकार हो तो ये कोण है। तो इन्हें देखकर आप बताइए कि कौन-कौन से कोण बराबर है संगत कोणों के, है ना, युग्म कौन-कौन से बराबर है। जैसे अभी अपन ने बताया था चार और आठ बराबर है, ऐसे ही आप देखिए ये उल्टा एफ, इसमें तीन और सात बराबर, कोण तीन कोण सात के बराबर। अब देखिए इसे, तो कोण दो और कोण छह, और अब इस प्रकार अंत में इस एफ के आकार को देखना है तो इसमें है कोण एक बराबर कोण पांच।
तो दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक छेदी रेखा काटती है तो हमें संगत कोणों के चार युग्म मिलते हैं और ये संगत कोणों का जो माप है वो बराबर होता है, यानी कोण चार बराबर आठ के, कोण तीन बराबर सात के और कोण दो बराबर छह के और कोण एक बराबर पांच के। अगला संबंध, यदि दो समांतर रेखाएं किसी तिर्यक छेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ बने, ध्यान देना बच्चों, तिर्यक छेदी रेखा के एक ही ओर बने अंत्य कोण संपूरक होते हैं, यानी एक ही ओर बने अंत्य कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। यही तो है, अंत्य कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक, संपूरक का मतलब क्या है, हमने पूर्व के वीडियो में पढ़ा है, 180 डिग्री होता है उनका योग। देखते हैं इसमें, देखिए ये समांतर रेखाएं, इनको ये तिर्यक रेखा काट रही है। तिर्यक रेखा काटने से तिर्यक रेखा के एक ही ओर अंदर की ओर कौन से कोण बने, एक तो ये तीन और छह और दूसरी ओर बने चार और पांच। तो हमें क्या कहा गया है कि जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटती है तो तिर्यक छेदी रेखा के एक ही ओर बने अंत्य कोण संपूरक होते हैं। तो एक ही ओर इधर बने तीन और छह, तो अपन क्या लिखेंगे, कोण तीन और कोण छह, इनका योगफल है वो 180 डिग्री होता है। तिर्यक छेदी रेखा के दूसरी ओर चार और पांच, कोण चार कोण पांच, ये भी संपूरक होंगे। इसका मतलब क्या है कि इनका योगफल भी 180 डिग्री होगा। ठीक है, देखिए अगला संबंध। अब समांतर रेखाओं की जांच करना। हमें दो रेखाएं दी गई है और एक तिर्यक छेदी रेखा उनको काट रही है, साथ ही कोणों में संबंध दिया गया है। ध्यान दीजिए बच्चों, पूर्व में क्या था कि दो समांतर रेखाएं दी हुई थी और उनको एक तिर्यक छेदी रेखा काट रही थी, हमें कोणों में संबंध बताना था। अब इसमें क्या है कि हमें कोणों में संबंध दिया हुआ है और दो रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काट रही है, हमें यह बताना है कि ये दोनों रेखाएं समांतर है कि नहीं। देखिए, जब एक तिर्यक छेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि अंत्य एकांतर कोण यानी जेड के आकार के अंत्य एकांतर कोणों का युग्म समान हो तो रेखाएं समांतर होती है। यदि हम इसमें यह बता दें कि कोण जो जेड के आकार के हैं, देखिए ये दो और तीन और दूसरी स्थिति में ये हो जाएगा एक और चार, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे एक और चार, यही तो है। कोण एक बराबर कोण चार और कोण दो बराबर तीन, ये एकांतर कोण युग्म है।
यदि ऐसा हो, दो रेखाएँ हो, उनको एक तिर्यक छेदी रेखा काटे, यदि उनमें ये कोण बराबर हैं, एकांतर कोण युग्म बराबर हैं, तो हम कहेंगे कि रेखा एल व एम ये समांतर है, ये समांतर है, इसका चिन्ह है बच्चों, ठीक है। तो रेखा एल और एम समांतर है। यदि दो रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटे और उनमें बने अंत एकांतर कोण युग्म बराबर है तो रेखाएँ समांतर होगी। जो पूर्व में पढ़ा है उसका ये विलोम है, ठीक है। अगला भाग देखिए, जब एक तिर्यक छेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि संगत कोणों के युग्म समान हो तो रेखाएँ समांतर होती है। यदि दो रेखाएँ हैं उनको एक तीसरी तिर्यक रेखा काट रही है, है ना, जैसे ये एल ओ एम, ये कोई रेखाएँ हैं, समांतर है कि नहीं इसका अभी पता नहीं है, और एक ये तीसरी तिर्यक रेखा काट रही है, यदि इसमें हम ये सिद्ध कर दें, ये बता दें कि कोण दो और व छह बराबर है, एक व पांच बराबर है, तो ये कौन से कोण है, ये संगत कोण है, ठीक है। इसमें संगत कोणों के युग्म बताइए, जैसे कोण एक बराबर पांच के, दो बराबर कोण छह के, एफ के आकार के होते हैं ना, संगत कोण एफ के आकार के होते हैं, और तीन बराबर सात, कोण सात के, और कोण चार बराबर कोण आठ के। तो यदि दो रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटे और इस प्रकार संगत कोण जो ये बन रहे हैं इनके संगत कोणों के युग्म बराबर है, कौन से संगत कोण युग्म, युग्म यानी पैर, दो दो कोणों के, है कि नहीं, तो रेखाएँ समांतर होगी। कौन कौन सी रेखाएँ, जैसे इसमें एल व एम है तो एल व एम समांतर होगी। अगला भाग, जब एक तिर्यक छेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि तिर्यक छेदी रेखा के एक तरफ बने अंत्य कोणों का युग्म संपूरक, संपूरक का मतलब है उन कोणों का योगफल 180 डिग्री होना चाहिए हो, तो रेखाएँ समांतर होती है। यानी इन दो रेखाओं को ये तीसरी तिर्यक रेखा काट रही है और अगर हमें ये बता दिया जाए या हम ये सिद्ध कर दें कि इस तिर्यक छेदी रेखा के एक और बने अंत्य कोण यानी एक और तीन का योगफल 180 है या दो और चार जो कोण है इनका योगफल 180 है, तो ये रेखाएँ समांतर होगी। किस प्रकार लिखेंगे कि तिर्यक छेदी रेखा के एक ही ओर बने अंत्य कोणों, तो पहले इस तरफ के लेवें कोण, तो एक और तीन, कोण एक और तीन का योगफल 180 डिग्री हो, और दूसरी तरफ के देखिए इनके अंदर ही तो है, इन रेखाओं के अंदर एक रेखा के एक ही ओर बने अंत्य कोणों का योगफल, तो कोण दो और कोण चार योगफल संपूरक है, इसका मतलब 180 डिग्री है। तो आगे भी प्रश्न आएंगे, यदि हम दो रेखाओं को जो तीसरी तिर्यक रेखा काट रही है और तिर्यक रेखा के एक और के कोणों का जो मान है, उनका योग है 180 डिग्री सिद्ध कर देंगे, तो हम कह देंगे कि एल और एम समांतर है, ये रेखाएं समांतर है। यदि तिर्यक छेदी रेखा के एक और बने अंत्य कोणों का योगफल 180 डिग्री है तो ये रेखाएं क्या है, समांतर होगी। ये समांतर का चिन्ह एल समांतर है एम के। बच्चों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक आप नियमित रूप से अभ्यास करिए, गणित में अभ्यास करना बहुत जरूरी है। धन्यवाद।